बाके मा रमजान को क्रमा हुने पारिवारिक भेटखाट पनी सामाजिक दुरी काईम गर दे हुने गरी कोछा। सनिबार देखी सुरुभाई को एक महिना लामो रमजान पर्वा अंतरगत नवाज पनी मुसलिम संग्सस्ता को आवहान मा घर में पर्णने गरी एकोछा। पर्शार उदैपुर्मा मस्चित चंग सम्मंदित कोरोना वाइरेस को संक्रमाड को संख्या बड़े पछी बाके का मस्चित धर्मा पनी सतर कताब बड़ाई एको छा। संक्रमाड रोक्न लगडाउन को अवस्ता रहेकाले मुसलिम धर्मा गुरू हरुले रमजानमा घर में बसेरा नवाज पर्णे संदेश दिये का छन। हरेक सुक्रबार साना साना बालबाली का हरू नवाज पर्णा मस्चित में जाने चलन छा। तर लोगडाउन को अबस्तालाई मध्यों नजर गरदे अहिले तेसमा पनी रोक लगाई येको छा। सरकार को निती रा आदेश को पालना गरदे बागे का मुस्लिम हरुले आफूरो समाज बचाउने के लागी थार्मिक परंपरालाई निरन तरता दिये का छन। देशमा कोरोना भाइरस ले महामारी को रुपलिये को अबस्तामा मुस्लिम समुदायले सरकार को आदेशलाई समर्थन दिदाई घर में बसेर नवास पड़ी रहेको जन प्रतिनी दिहरले पनी बताय का छन। लोगडाउन संगय नेपाल गंजमा रहेका अधिकांग समस्चित बंद गरिये का छन। रोक को कुनी जात्र धर्मा नहुने भंदै बागे का मुस्लिम हरूले सरकार ले लागू गरे को लोगडाउन तथा सामाजिक दूरी का नियम हरू परवका बेलापनी पालाना गर्ना अपिल गरे का छन। निर्देश दिये को छा कि सब्बे मुस्लिम हरू आपनो आपनो घर मा भसे रा आपनो नमाज पढ़ने आपनो इबादत गरने अरू बाकी चार पांच जना मस्चित मा जन तिनी हरू लाई मस्चित को हेर चा को लागी वहां को देख भाल को लागी सनिवार बाट रमजान महिना शुरू भाई को हो सो महिना मा मुस्लिम हरूले 30 दिन रोजा बसनी कर्द छन। निरहार बसनी सो रोजा को समय मा मुसलिम हरूले दैनिक 5 पटक नवाज पढ़नु का साथै सुक्रबार का दिन जुमा को नवाज रहरेक राती तरा हवी हको नवाज पढ़नु पढ़त छा। सामान्य समय मा इस सबै नमाज हरूर रोजा अफ्तार कारिक्रम हरू मस्चित मा सामही कृप मा गरीने गरिये पनी अहिले कोरणा का कारान मस्चित मा धार्मिक कारिय हरू बंदा गरिये को छा।